बॉलिवुड कैफे आज explain कर रहा है एक polish movie इस movie में mother और daughter दोनों एक ही लड़के से attracted होती हैं यह film Poland Film Festival की 2017 की award winning movie है जो कि 2017 में release हुई थी इस movie में mom Eva और daughter जुलका एक shopping mall में shopping कर रही हैं आज जुलका का 18th birthday है इसलिए वो birthday celebrate करने के लिए कुछ सामान खरीदने के लिए दोनों य जुलका ने भी अपने कुछ खास friends को बुलाया है तब ही जुलका store के बाहर देखती है तो वो देख के खुस हो जाती है क्योंकि उसका boyfriend Adrian बाहर खड़ा होता है Adrian जुलका को बाहर बुलाता है Adrian को जब जुलका की mom देखती है तो उसके चेहरे की खुसी अजानक से गयब हो ज ignore करते हुए बाहर चली जाती है जुलका की mom देखती है कि जुलका अपने boyfriend से मिलके काफी खुस है Adrian जुलका का काफी time से boyfriend था जुलका Adrian से काफी जादा प्यार करती थी लेकिन जुलका की mom Eva को इन दोनों का relation बिलकुल भी पसंद नहीं था सौपिंग करके जुलका की mom बाहर आती है जुलका कहती है कि मुझे बड़ी खुसी है कि बहुत सारे लोग आएंगे और हम सब मिलके खुब celebrate करेंगे तब ही Adrian कहता है कि मैं कीज अपने साथ ले आया हूँ अब मेरे फादर घर में कैसे एंटर करेंगे तो जुलका थोड़ी की mom बिलकुल भी पसंद नहीं करती हैं लेकिन सचाई ये है कि जुलका की mom खुद भी Adrian की तरफ काफी attracted थी और Adrian तो खेर जुलका की mom को अजीब नजरों से देखा ही करता था इन दोनों के बीच में अनकही romantic tension साफ दिखाई पड़ती थी जुलका की mom car drive करके lake house पर जुलका का birthday celebrate करने के लिए आ जाती हैं और डिक्की से सामान निकाल के जुलका को देती हैं और उसको कहती हैं कि उपर जाके सारी windows खोल देना जाते समय जुलका Adrian को कहती हैं कि आजओ तुम भी आजओ मैं तुम्हें अपना घर दिखा देती हूं लेकिन Adrian कहता हैं कि तुम चलो मैं भी क पीछे पीछे जाता हैं तो जुलका की मॉम कहती हैं कि तुमारी बस एक घंटे में निकलने वाली हैं तुम यहां से चले जाना Adrian को पता था कि जुलका की मॉम का behavior उसके लिए कुछ जादा सही नहीं रहता हैं इसलिए वो without any reaction घर के अंदर चला जाता हैं Adrian घर के अंदर आता हैं और जुलका की मॉम से बात करना चाता हैं लेकिन वो जुलका की मॉम से काफी डरता हैं क्योंकि उसको पता हैं कि वो कुछ भी कहेगा उसकी मॉम का आंसर नो ही होने वाला हैं तो भी वो हिम्मत करके कहता हैं कि जुलका ने मुझे invite किया था अब अगर मैं यहां से चला जाओंगा तो जुलका को अच्छा नहीं लगेगा और उसका birthday spoil हो जाएगा जुलका की मॉम एड्रियन की तरफ देखते हुए जुलका को कहती हैं कि हमें अभी केक बनाना चाहिए लेकिन जुलका कहती हैं कि अभी तो बारा ही तो बजे हैं हमारे पास बहुत सारा time पड़ा है और वो स्विम करने के लिए अपने boyfriend के पास चली जाती हैं इस जवाब को सुनके जुलका की मॉम थोड़ी disappoint हो जाती हैं जुलका की मॉम अभी घर की सफाई में लग जाती हैं लेकिन उसका ध्यान अभी भी एड्रियन में ही अटका हुआ होता है वो काम में बिलकुल भी concentrate नहीं कर पा रही है पता नहीं क्या ऐसी चीज है जो बार बार उसको एड्र जुलका दोनों मिलके काफी enjoy कर रहे हैं अब जुलका की मॉम जुलका के birthday के decoration में लग जाती हैं और अपने लेक हाउस को लेटन से सजाती हैं जुलका की मॉम घर को birthday party के लिए तयार करती हैं लेकिन उसके चेहरे पे अब वो खुसी नहीं है जो सुबह एड्रियन के आने के पहले थी जो खुसी उसके चेहरे पे shopping mall में थी अब वो खुसी पता ने कहां गायब हो गई है जब जुलका की मॉम घर की cleaning कर रही होती हैं तो पीछे एड्रियन आ जाता हैं डरता डरता घर के अंदर आता हैं और बिलकुल जुलका की मॉम के पीछे खड़ा हो जाता हैं तो संस्क्रिम चाहिए मुझे मिल नहीं रही हैं तो जुलका की मॉम वहीं पर खड़े खड़े बोलती हैं कि अगर संस्क्रिम चाहिए तो डूनना सुरू कर दो एड्रियन जुलका की मॉम की तरफ देखते हुए उसके पास आने की कोसिस करता हैं जुलका की मॉम भी यहां स प्लीज मैम मुझे रहने दीजे प्लीज मुझे जुलका के बर्थडे में सामिल होने दीजे जुलका की मौम थोड़ा सोचते हुए बोलती हैं कि संस्क्रिम तो बात्रूम में रखी हैं मैं लेकर आती हूं और वो एड्रियन से धूर हट जाती हैं बात्रूम में जाते हुए जुलका की मॉम एड्रियन को कहती हैं कि अगली बस एक घंटे के अंदर आने वाली है, तुम अपने घर चले जाना, फिर जुलका की मॉम बात्रूम में चली जाती हैं और गहरी सांस लेती हैं, उसको नहीं पता कि वो क्या कर रही हैं, वो थोड़ा पानी पीती हैं और सोचती हैं कि वो एड्रियन से इतना अट्रेक्टिट फील क्यों करती हैं उसको ये बात समझ में नहीं आती वो संस्क्रिम लेती हैं और एड्रियन को दे देती हैं एड्रियन अब लेक में स्विम कर रहा था तो पीछे से जुलका की मॉम उसको देखती हैं और थोड़ी देर बाद में घर के अंदर चली जाती हैं साम का समय हो चुका होता है एड्रियन और जुलका दोनों स्विम करके वापस घर पर आ जाते हैं तो जुलका मॉम के डेकोरेशन को देखती हैं और वो कहती हैं कि मॉम ने ये लेटरंस क्यों लगा दिये एड्रियन भी जुलका के पीछे जाई रहा होता हैं तो उसको जुलका की मॉम रोक देती हैं और वो कहती हैं कि तुमारे डेड का कॉल आया था तुम्हें घर पे बुलाया हैं तुम घर की कीज अपने साथ ले आए हो इसलिए कीज देने के लिए तुम्हें वापस बुलाया है तो जुलका उसकी मॉम को पूछती हैं कि एड्रियन के डेड ने एड्रियन को कॉल क्यों नहीं किया तुम्हें क्यों कॉल कर दिया तो जुलका की मॉम कहती हैं कि तुम दोनों swim कर रहे थे और lag के पास proper network नहीं आता है इसलिए उन्होंने मुझे call किया है अब Adrian को वापस जाना पड़ेगा Adrian अपना phone देखता है और उसको पता है कि यहां network की कोई problem नहीं है इसलिए वो जुलका की mom के पास जाके कहता है कि मुझे पता है कि मेरे father ने आपको call नहीं किया है आप मुझे एक chance क्यों नहीं देती है तो जुलका की mom Adrian को कहती है कि तुम चाहो तो मैं तुमारे dad को call कर सकती हूँ और बता सकती हूँ कि तुम मेरी daughter के साथ क्या कर रहे हो तो Adrian confidently बोलता है कि मैं मैं आपकी daughter से प्यार करता हूँ I am in love ये बात सुनके जुलका की mom बहुत हस्ती है जैसे कि Adrian बिल्कुल ही जूट बोल रहा है वो कहती है कि तुम कितने बेसर्म लड़के हो तुमें पता है न क्योंकि जुलका की mom को पता था कि वो जुलका का boyfriend होने के साथ साथ वो उसके साथ भी काफी flood करता है तब ही जुलका आती है और कहती है कि keys मिल गई है ले जाओ तो Adrian कहता है कि आता हूँ एक मिनट और जाते समय वो जुलका की mom को कहता है कि ये मेरे बस में नहीं है मैं जुलका से सच में प्यार करता हूँ जुलका की mom और Adrian के बीच में एक अनकही romantic tension अब जादा बढ़ रही थी ये दोनों एक दूसरे के करीब तो आना चाते थे लेकिन जुलका की mom का moral inhibition इन दोनों को करीब आने से रोक रहा था अब Adrian कीज लेके अपने घर की तरफ जाने वाला होता है तो किचन की विंडो से जुलका की mom देखती है कि जुलका और Adrian दोनों बाते कर रहे हैं और जुलका Adrian को पूछ रही है कि वापस आओ गे न तो Adrian कहता है कि शुर मैं जरूर आऊंगा और वो दोनों एक दूसरे के साथ थोड़ा रोमांस करते हैं और फिर वहाँ से Adrian चला जाता है Adrian के जाने से जुलका की mom जैसे थोड़ी रिलेक्स हो गई और उसने गहरी सांस ली जुलका अंदर आके अपनी mom से पूछती है जुलका की mom को समझनी आया कि इस बात पर वो कैसे रियक्ट करे तो जुलका कहती है कि Adrian आपके बारे में दिन में बार बार पूछ रहा था कि अपनी mom के बारे में कुछ बताओ तो उसकी mom कहती है कि फिर तुमने क्या बताया मेरे बारे में तो जुलका कहती है कि मैंने उसको बताया कि मेरी mom कुछ दिनों पहले naked swimming के लिए गई थी जिसकी वज़े से हमारे neighbors ने complain कर दी थी और हमारे गाओं के administration ने मेरी mom को इस बात के लिए warn किया था कि वो आगे से लेक में naked swimming करने के लिए नहीं जाए तो इस बात पे जुलका की mom काफी surprise हो जाती है कि ऐसी private बात उसने उसके boyfriend Adrian को बता दी है जुलका बात को कारते हुए कहती है कि milk नहीं है क्या मुझे cake बनाना है तो उसकी mom काम को वहीं पे छोड़ते हुए वो कहती है कि milk तो हम खरीद के लाए थे तो जुलका कहती है कि यहाँ पर तो नहीं है तो जुलका की mom milk को ढूंडने के लिए store room की तरफ जाती है वो देखती है कि वहाँ पे बहुत सारे milk की bottles पड़ी हुई है जिसको cake और cream prepare करने के लिए वो shopping mall से खरीद के लाए थे लेकिन जुलका की mom जुलका को कहती है कि milk तो है नहीं मुझे वापस जाकर लाना पड़ेगा और वो shower लेने के लिए बातरूम में चली जाती है जुलका बिना किसी सक के cream prepare करने में लग जाती है अब जुलका की mom milk लाने के भाने से लेक हाउस से दूर city की तरफ जाती है एड्रियन अब तक थोड़ी ही दूर पहुँचा था क्योंकि वो पैदल चल रहा था जुलका की mom कार लेके उसके पीछे जाती है और उसको अंदर बैठने के लिए कहती है एड्रियन चुपचाप कार में बैठ जाता है और जुलका की mom कार चलाती रहती है ये दोनों एक दूसरे से कुछ भी बात नहीं कर रहे थी काफी देर तक जुलका की mom कार चलाती रहती है और इन दोनों के बीच में एक awkward type का silence रहता है थोड़ी दिर बाद में जुलका की mom एक सुनसान सी जगत देख के अपनी कार को रोक देती है लेकिन अभी भी ये दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे थी जुलका की mom उदास मन से एड्रियन की तरफ देखती है तो एड्रियन अपने दोनों हातों से जुलका के mom के चेहरे को सेलाता है जुलका की mom एड्रियन के physical attraction से अब हार चुकी थी और अपने आपको उसने एड्रियन के हवाले कर दिया और अब ये दोनों मिलके कार में intimate होते हैं intimate होने के बाद में एड्रियन टॉयलेट करने के लिए कार से बाहर चला जाता है तो जुलका की mom देखती है कि उसके phone पर जुलका का call आ रहा है लेकिन वो जुलका का call काट देती है एड्रियन जुलका की mom के पास आता है और उसके चेहरे पे अजीब सी खुसी होती है लेकिन जुलका की mom इतनी खुस नहीं होती है क्योंकि वो अपनी desire के आगे मजबूर होके एड्रियन के साथ intimate होई थी बलकि वो दिमाग से नहीं चाती थी कि वो अड्रियन के close भी रहे इसलिए वो हमेशा उससे दूर रहने की कोसिस करती और उसको जब भी वो घर पे आता उसको घर से बाहर निकाल देती लेकिन body की unmitigated chemical desire हमेशा human intelligence पे भारी पढ़ती है और यही बात जुलका की mom के साथ भी हुई जुलका की mom एड्रियन से cigarette मांगती है वो cigarette जला के जुलका की mom को दे देता है और फिर से जुलका की mom के close आने की कोसिस करता है लेकिन जुलका की mom अब उसमें कुछ खास interest नहीं दिखा रही थी और वो कहती है कि चले जाओ यहाँ से प्लीज तुम चले जाओ यहाँ से एड्रियन कुछ देर सोचने के बाद में कार्ट से नीचे उतर जाता है और वो वहाँ से चला जाता है जुलका की mom अपनी cigarette खतम करती है गहरी सांस लेती है और फिर घर की तरफ निकल जाती एड्रियन अब चला गया है तो जुलका की mom सोचती है कि अब वो जाके अपनी डॉटर का birthday celebrate करेगी जुलका की mom जब लेक हाउस पे पहुंसती है तो वो देखती है कि घर का सारा decoration बिखरा पड़ा है जो लेटरंस उसने लगाए थे अब वो नीचे उतरे हुए है और कुस तो तूटे हुए भी है ये देख के जुलका की mom को बड़ा अजीब लगता है वो घर के अंदर जाती है तो देखती है कि जुलका बे सुद किचन के फ्लोर पर सोई हुई है जुलका अपनी mom से पूछती है कि आपने मेरे call को answer क्यों नी किया तो जुलका की mom उससे जुट बोलती है कि मेरा phone mute mode पे था जुलका की mom पूछती है कि तुमने cake कैसे बना दिया तो जुलका कहती है कि मुझे milk मिल गया था वो store room में रखा हुआ था ये सुनके जुलका की मौम थोड़ी घबरा जाती है और वो जुलका को पूसती है कि तुमने डेकोरेशन क्यों हटा दिया आज तो तुमारा बर्थ डे है ना तो जुलका कहती हैं कि कोई party नहीं होगी यहां पर जुलका की mom को अंदरें अंदर काफी डर लग रहा था। जुलका कहती हैं कि एड्रियन ने मुझे message किया हैं कि वो नहीं आएगा और अब वो जिंदगी में कभी भी उससे नहीं मिलेगा। जिसकी वज़े से जुलका को बहुत ज्यादा हर्ट हुआ और वो काफी रोई और अभी भी काफी रो रही हैं जुलका की मॉम नीचे बैठती हैं जुलका को कंसोल करने की कोसिस करती हैं तो जुलका कहती हैं कि मॉम आप हमेशा से सही थी आप सही कहती थी कि एड्रियन पाफीर होती हैं जुलका की मॉम जुलका को गले लगा देती हैं लेकिन जुलका को नहीं पता कि उसकी मॉम नहीं एड्रियन को बार-बार यहां से जाने के लिए कहां और आप वो खुद एड्रियन के साथ रोमांटिकली इन्वॉल्फ होके आई हैं जिसकी वज़से साइद एड्रियन ने उसको मैसेज कर दिया कि अब वो उसमें इंट्रेस्टेड नहीं हैं और जुलका की मॉम जो अपनी डॉटर के 18th बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए इतनी एक्साइटेट थी आज उसी ने अपनी बेटी के बर्थडे के साथ साथ उसकी लव लाइफ को भी भरबाद कर दिया हैं और इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती हैं मूवी का एक्स्प्लेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड थैंक ये फॉवाचिंग